सब्सक्राइब कीज़े हमारे चैनल और दबाईए बेल का आइकन ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशन अपडेट्स मिल सके अगुलर नबी ये अटिब करेदा अपको रिपए बेल का उल्टिफिकेशन अगया तर दबाईए जायेंगे जाए से टकि आर्क रिस शाम का अधेरा ये रात की तारी की फेलती है उसका आफर कैसे होगा सुबा उठा था एमान वाला था शाम तक काफिर हो जाएगा शाम को एमान वाला था सुबा तक काफिर हो जाएगा दुनिया के हसूल के लिए दुनिया की लालच में अपने दीन को नीलाम कर देगा दीन को बेचता लेगा सही और गलत का फर्क, हक और बातिल का फर्क, अगर मालूम हो सकता है, तो वो सिर्फ इल्म से मालूम हो सकता है, अगर इल्म हासिल करना चाहते हैं, इल्म हासिल करने के लिए निकले हुए हैं, तो अल्लाह तबारको ताला, जन्नत का रास्ता असान करता, यूटुब पर तक्रीर हैं, जिन आलम नहीं है हमारे पास क्या है वीवर्स फॉलोवर्स अचीब मस्ला नहीं हो जो नहीं हो खलत है मेरे वाई मैं आपके लिए निस्यत कर रहा हूं छोड़िए यह मिज़ाच अलमा को पहचाने हैं उलमा की गदर कीजिए उलमा से दिन को समझे यूट्यूब पर तक्रियर्स होना ये गलिल नहीं इस बात की वीवर्स फॉलोवर्स सुनने वाले चाहने वाले फैन फॉलोउइंग नहीं पोटो से जादा उनके हो नहीं यह पहचान नहीं है अल्ला ताला के बल्लोगों को साया धिया जाएगा है जब कोई साया रेमत के दिन होगा साथ में से एक नौजवान होंगे अलाहु अक्पर शाबुन नशाफी अबादतिल्ला वो जवान जिसकी जवानी अल्लाह की अबादत में गुजरे शाबुन वो नौजवान जिसकी जिन्दगी अल्लाह की अबादत में सर्फ हो वो अलागी अबादत में गुषरे एक तरसा तारूप आपके सामने उनका पेश कर दो शेक का तालुक हैदरबाद से है शेक ने माले गाउं मनसूरा यहां से अब्तिदाई तालिम हासिल की यहां से आलमियत करने के बाद शेक मज़ीद इलम हासिल करने के लिए साओी पहाचे मदीना यउनिचिटिटि से शेक ने ढिगरी हासिल की उसके बाद असी के साथ साथ शेक मदीना की मस्जिद में ऐ needies मदर्स काम करते रहे इसके बाद अला का शुकर है शेक पिछले 15 साल से साओधी में मुकीम है और वहां पर जिद्दा में अपनी दावती खिद्मात अंजाम दे रहे है मैं आप और शेक के बीच में ज्यादा देर हायलना होते हुए शेक को मौदबाना गुजारिश करता हूँ के शेक आए और इसलाम में नौजवानों का किरदार इस मौदबाना गुजारिश करता हूँ यासिर जाबरी शेक से के वो आए और अपने कलमात पेश करें सलाम आलेकम रहमतुल्ह बरकातु इनल्हम्दल्ह नहमदू वनस्ति एनुव नुमिन भी वन तवक्कल अले वनाओद बिल्ल्ह मिन शुरूर आफुसीना वमिन स्यात आमालिना मैं यहदिह ल्ल्ह वला मुदिल्लह वमैं यदलिल्ह वला हादियलह वाष्हद वन ला इलाह वाहद वाहद ला शरीक लए वाष्हद वन मुहम्मद अब्दुल्ह वर्सूलु अमा बाद आूद बिल्लह मिन श्श्यतान रर्जीम बिस्म ल्रह्मान रर्हीम या ऐयुह अल्दीन आमन उत्तु लाह रक तुकाति वला तमुतन इला वाँतु मुस्लिमुन या ईयुह अनास उत्तु रबकुम लदी खलककुम मिन नफ्स वाहिए वछलक मिना atención अचात्ट। इनल्ह कान आयक्म र्रशıs या एयुहा ज्युह अजेजिन आमनु इत्क अ bon Amma al Le ता है लुफा हो ला पो पूुफ जुफखर लड़ंसा या फो अमार पूति कृ ता इप लोड़ का ऊज ** लुoten को खução उई ले गल्हा उचल लू वासे फोजां अजीमा का लोड़ागो पामार् भार्वो उिया स्ब्सoria का इंब अगाला इनह वितियत आमनु बरब्बिहीमु फजिदना हुम हुद वरबतना अला कुलूबिहिमु इजकामु उनुद झामु फकालु रबुना रबु छमावाद लब लबुना रबु अर लबुना छुुनिहीु इलाहा, निया रखान का बिता है आपैति करैं कर ची हों भी ना खिल खुर इला दिल्लु है भाठी नान करते हैं मंतार कि साल आपैति ऑ रादी सब्सक्द गार रिखार रखियु एम रा है वसा हैं पिती है स्थाल्हिति झाल sniper तमाम तारीफ, हर किसम की बड़ाई और किब्रियाई, उसे एक अल्लाह रब आलमीन, अहकमुलहाकिमीन, इलाहुलामीन के लिए है, जिस अल्लाह तबारको ताला ने, हम सब को दुनिया में इसलिए पैदा किया, कि हम एक अल्लाह पर एमान लाएं, और उसका हक उसको दें, किसी गएर को न दें, उसकी बंदगी, ये उसका हक है, ऐसी करें, कि उसमें किसी शेय, किसी जात को शरीक न करें, सुभान लाहि मा अदमा शानु, सुभान लाहि वबहम्दिही, सुभान लाहि लगदीम, सलात उसलाम हो, इसके बाद, अल्ला के आखरी नभी, इमाम अलभिया मुहम्म्द रर्सूल्लाह, सल्लाह अलेही वसल्म की दात गरामी पर, के जिन्हों ने, हम उम्मतियों तक, अल्ला का पैगाम पहुँचाया, अल्ला का हक बताया, और, हर खेर की तरफ हमारी रहनुमाई फरमाई, हर शर्से हमें आगा और मतनब्ब्ब फरमाया, एक ऐसा दीन छोड़ गए, जो वाज़े और रोशन है, जिस इतना वाज़े और रोशन, जैसा कि आपने खुद फरमाया, लेलुहा कनहारिहा, ला यजीकु आन्हा इल्ला हालिक, जिसकी रात भी दिन के जैसे रोशन है, जो ऐसे वाज़े और रोशन दिन से हटेगा, दूर होगा, वहलाक और बर्बाद होगा, आज बड़े खुशी की बात है, कि हम 21 अक्टोबर 2017 इस्वी बरोस सनीचर हफ़ता बुल्डाना की इस मस्जिद मुहम्मदी में इस प्रोग्राम में हम बैठे हुए हैं, जिसमें अक्तर और बेश्टर किया, बलके तकरीबन नौजवान ही नौजवान हैं, और मौदू भी उनहीं से मुतालिक है, जो मौदू मुझे दिया गया है, इसलाम में नौजवानों का किरदार, अल्ला से मेरी ये दूआ है कि अल्लाह तबारको तालाह हम सब को अपनी अपनी दिम्मेदारियों को समझते हुए, अपनी अपनी मस्थोलियत को समझते हुए, कमा حق कहू उनको अदा करने की तवफिख अता फर्माएं, ल्लाह तालाह हम सब को तवफिख दे कि हम ल्लाह के दिन को समझें, ल्लाह के दिन का इल्म हासल करें, और उस पर अखाया, और इस दीन को दूसरों तक पहुँचाएं आमीन या रब अलमीन मुहतरम सामईन जिन्दगी अल्ला अज़जल की एक बहुत बड़ी निमत है ये जिन्दगी अल्ला तबारको ताला ने इसलिए अता की है ताकि अल्ला ये देखे कि हम में से कौन अच्छा अमल करता है सूर मूलक की मशूर आयक अल्ला रब अलमीन ने फर्माया ये खलकाल मौत वलहिया लियबलूकुम ऐयुकुम आहसन अच्छा अमला अल्ला अज़जल ने मौत वह्यात को पैदा किया ताकि वो ये देखे कि تم میں سے کون अच्छा अमल करता है मालूम हुआ इस आइज से के मौत औ हया ये जो जिन्दगी हयाँ है इसको जो मौत लाहिक है ये सिल्सिला जीना और मरना किसलिये है ताकि और इन उत्वाु आई है कि हम में से कौन अहसन अमल करता है अहसन आमल का मतलब अर्दू में अगर उसका तर्जमा करें तो अच्छा अमल ज्यादा अच्छा अमल ज्यादा अच्छा का क्या मतलब है फदेल इबन अयाद रह्मत अल्हाले से सवाल किया गया मा अहसन हूँ ये अहसन अमल क्या है आपने फरमाया अखलसुहु वास्वबुहु अहसन अमल का मतलब ज्यादा खालिस हो और ज्यादा सही हो अगर अमल खालिस होगा लेकिन सही नहीं होगा सवाब नहीं होगा तो वो अहसन नहीं है अल्ला के यहां उसकी कोई हैसियत नहीं है ना काबिल और अमल होगा सही होगा ठीक होगा आमल लेकिन खालिस नहीं होगा तो भी अल्ह कैंढ़ आ कबूल नहीं किया जाएगा allah taala वहीं आमल कबूल करता है जो अखलस भी हो असौब भी हो और यही तफसीर है अहसन की जो सूर मुल्स की है क्या मतलब ला आ खलस Cy असौब अकलस मतलब खालिस हो क्या मतलब खालिस कि जो अमल किया जाए लिल्लाह किया जाए नियतें ये हो इरादें ये हो कि अल्लाह राजी हो अल्लाह खुश हो अल्लाह के लिए वो अमल किया जाए इमाम बुखारी रह्मतुलाले ने इसकी अहमियत देखिए इखलास की नियतों में इमाम बुखारी रहमतुल्ला अले ने जब सही लिखी तो सबसे पहले इसी अधिस को नकल फरमाया जिस अधिस में लाके नभी मुहम्मद ररसूलुल्ह सल्लालाहु अल्युशल्म ने फरमाया इन्नम लामाल बनियात वे इन्नमा लेकुल इम्रियम मनवा वमन कानत हज्डुव एल्लह वरसूली allen कानत हज्डुव लिदुनिया युसीभववववव नभी नियुशलाइशलुल्म ने परमाया अमाल का दार وमदार नियतों पर होता है जैसे नियत, इनसान की जो नियत होगी वही बदला उसको दिया जाएगा हिजरत की मिθाल दी नबी लेश स्थाजलातुस्राम ने अगर ये लृश रुसके रसूल के लिए होगी तो लृश रसूल ही के लिए होगी उसका हिजर मिलेगा लेकिन अगर दुनिया के लिए ये हो कमाने या किसी औरस से निकाह करने के लिए तो फिर ऐसी सूरत में चुके नियत वही है तो वही वह चीज उसको मिल जाएगी बताने का मकसद ये है आमाल अहसन हो उसमें अखलस होना जरूरी है खालिस का मतलब मेरी और आपकी नियत हर अमल के पीछ है जिसे मिसाल के तुर पर मैं तक्रीर करने के लिए आपके सामने खड़ाऊँ तो तक्रीर से पहले मेरी नियत ये होनी चाहिए कि मैं अपने भाईयों को उनकी जिमेदारियां बताऊँ मसूलियत बताऊँ दीन की कुछ बाते समझाऊँ ताके वो अमल कर सके मैं भी अमल कर सकूँ और मुझे बताने पर अल्ला अजर दे मेरा रब उससे राजी हो जाए मैं नमाज पढ़ने के लिए जाऊँ तो नमाज से पहले मेरी नियत ये हो कि ये नमाज में आल्ला के लिए पढ़ रहा हूँ अल्ला मेरा इस नमाज से राजी हो जाए लवज नमाज से ज़्यादा सला का लवज इस्तिमाल करना बहतर है क्योंकि ये शरीस तलाहात है जैसे हम हज़ और उम्रा कहते हैं न अम्रे को अर्दू में क्या बोलते हैं अम्रे को अर्दू में क्या बोलते हैं अम्रा हज को क्या बोलते हैं अम्रे में जकात को क्या बोलते हैं अर्दू में अर्दू में जकात हज, अम्रा, जकात ये शरी इस्तलाहात हैं हम वही कहते हैं जो अर्बी में हैं जो कुरान में हैं हदीसों में हैं दो चीजे सिर्फ बाकी रह गई हैं नमाज और रोजा अगर इसको भी सौम व सलात बोलना शुरू कर दें आदट डाल दें तो बहतर है इसलिए कि नमाज लफ़ फारसी है एक खास खिसम की पारसियों की पूजा को नमाज कहते थे वो लोग तो एहल इलम से रुभी हम हुए इस मुसले पर तो उन्होंने भी यही कहा कि बहतर यही है कि लोग लफ़ नमाज की जग़ा सला के लफ़ इस्तipर बहतर कह रहा हो मैं हराम नहीं है नमाज गोलना तो नमाज की जग़ा लफ़ इस चला की नियत करें तो हमारे दिल में ये हो कि ये सलाएल्णा के लिए जिसे के लाँ ने फर्माया कुल इन्ना सलाती वनुसुकी वमाहिया वमामाती लिल्लाह अरबिल आलमेन लाशरीक लह विधरिक अमरत वैना उवलमस्लिमीन कहदीजिए नभी लिस्त्त अलब ﷺ कि आप कह दीजिए क्यों तो कि आप नभी हैं आपका आमल अपका आमल उस्वा होगा उम्मत के लिए जो आप करेंगे वो उम्मत करेंगी उम्मत की दिम्मदारी यह है कि वो नभी ﷺ के तरीके पर अमल करेंगी तो नभी ﷺ से कहलवाया जा रहा है आप कहिए क्या कहूं इनसला बैलाती, बेशक मेरी, صला, जिसको अभी हम अमाज बोड रहे हम बोड रहे थे, वनूसुकी, और मेरी कुर्बानी, वो मह्याया वो ममाती, और मेरा जीना और मरना लिल्लाह रब्लाइ आ्लाह के लिए है, रब्लाइ आलमी जो सारे जहानों का रब है, तो जब नभी आस्तिकी सलाव ये तो उम्मती की सलाव किस के लिए है जब नभी आस्तिकी किस के लिए feeling that اللہ کے لیے ہونا جب نبی علیہ السلام کی حیات آپ کی زندگی اللہ کے لیے تھی تو امتی کی زندگی کس کے لیے ہونا اللہ کے لیے آپ کی موت اللہ کے لیے ہوئی ہماری موت اللہ کے لیے ہونا جو نبی کا عمل وہ ہمارا عمل کیوں لَقَدْ قَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ عُصْوَةٌ وہ عُصْوِ حَسْنَانَ ہیں ہمارے لیے تو اللہ تبارک و تعالی نے حیات اور موت جو رکھی ہے احسن عمل دیکھنے کے لیے اور احسن وہی ہے جو خالص اللہ کے لیے ہو نیتوں میں یہ ہو کہ کوئی بھی عمل آپ کریں دعوت کا کام کریں دین کا کام کریں عبادت کریں قول عبادت ظاہری عبادت باطنی عبادت مالی عبادت انفرادی عبادت اجتماعی عبادت نیت خالص کرنا بہت ضروری ہے خالص نیت ہوگی تو اللہ تبارک و تعالی اس کا بہتر بدلہ دے گا اور یہ احسن عمل ہوگا دوسری چیز اسوب زیادہ ٹھیک کا مطلب سنت کے مطابق ہو وہ عمل جو ہم کرنے جا رہے چاہے وہ صلاح ہو دعوت ہو تبلیغ ہو کوئی بھی عمل ہو سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہونا ضروری ہے اگر وہ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق ہوگا عمل تو وہ اسوب ہوگا تو اگر یہ دو چیزیں جن کو اہل علم نے فرمایا شروط قبول العبادہ عبادت کی قبولیت کی دو بنیادی کنڈیشن عبادت کے قبول ہونے کی دو شرطیں ایک اخلاص نمبر دو اتباہ یہ دونوں کا عمل میں پایا جانا یہ عمل کو احسن بنا دیتا ہے اور جب عمل احسن ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ضرور قبول کرتا ہے تو میری اور آپ کی زندگی کا بنیادی مقصد یہ ہے اس کو ذہن میں رکھیں نوجوان میرے بھائی جوانی بڑا اہم مرحلہ ہوتا ہے زندگی کا کیوں اس لیے کہ قوت ہوتی ہے چذبات ہوتے ہیں خون کی دور تیز ہوتی ہے کچھ کرنے کو من کرتا ہے عمر کا یہ حصہ بڑا اہم حصہ ہوتا ہے بہت اہم part of the life ہے یہ لہٰذا جوانی کو دین میں لگانا اللہ کی عبادت میں صرف ہو جوانی یہ کامیابی ہے اسلام میں اسلام نے نوجوانوں کو ابھارا بلکہ عمومی طرح پر سب کو کہ ان کی زندگیاں اللہ کے لیے وقت ہوں اللہ جیسے چاہے ویسے زندگی گداریں نہ یہ کہ ہم اپنی مرضی کی زندگی گداریں کیونکہ یہ زندگی اللہ نے دی ہے اللہ کی خوشی قسم ہے اللہ کی رضا قسم ہے کیا بولو کہ اللہ خوش ہوگا کیا کرو کہ اللہ خوش ہوگا میں کیسا جیوں کہ جیسے جس زندگی سے جس جینے سے اللہ رب العالمین خوش ہوگا تو یقینا یہ چیز ہمارے زندگی میں آ جائے تو ہمارے زندگی کامیاب ہوگی نوجوانوں کو چاہیے کہ زندگی اللہ کے حوالے کریں مطلب ویسا جییں ویسی زندگی گداریں جیسے اللہ چاہتا ہے اگر یہ چیز ہوگی تو انشاءاللہ دنیا اور آخرت کامیاب ہوگی اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث شریف میں سات قسم کے لوگوں کا ذکر کیا قیامت کے دن جب کوئی سایہ نہیں ہوگا لوگ سایہ کی تلاش میں پریشان ہوں گے کوئی سایہ نہیں ہوگا تو اس وقت اللہ کے عرش کے تلے سات قسم کے لوگوں کو سایہ دیا جائے گا سبعتن اللہ اکبر شرف دیکھیں حدیث پر غور کیجئے سبعتن یضلہم اللہ فی ضلہی یوم لا ضلہ الا ضلہ اللہ تعالی سات لوگوں کو سات لوگوں کو اپنے عرش کے سائے میں جگہ دے گا سایہ دے گا جب کوئی سایہ نہیں ہوگا ہمارا رب عرش پر مستوی ہے اللہ کہاں ہے کا ایک ہی جواب ہے صحیح جواب اللہ اپنے عرش پر مستوی ہے الرحمن علل عرش استواء یہ سب دلیلیں اپنی جگہ ہیں تو اللہ تعالی کے عرش کے تلے سات لوگوں کو سایہ دیا جائے گا جب کوئی سایہ قیامت کے دن نہیں ہوگا تو سات میں سے ایک نوجوان ہوں اللہ اکبر شاب نشا فی عبادت اللہ وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزرے شاب وہ نوجوان جس کی زندگی اللہ کی عبادت میں سرف وہ اللہ کی عبادت میں گزرے غور کیجئے کتنا بڑا شرف قیامت کے دن حاصل ہوگا ایسے نوجوان کو جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزر رہی ہے یہ ہے اصل مطلوب تو میرے بھائی اس چیز کو ذہن میں رکھئے کہ ہماری زندگی اللہ تبارک وتعالی کی عبادت میں گزرے جوانی ہماری اللہ کی عبادت میں گزرے تو ہم کامیاب ہیں کل قیامت کے دن اللہ تبارک وتعالی ہم سے ہماری عمر کے مطالق ہمارے مال کے مطالق ہمارے علم کے مطالق ہماری جوانی کے مطالق पुछाएगा जैसा कि सहीं हदीस में नभी आले सिलाथ असलाम ने इसकी खबर दी फरमाया कि कदम उस वक्त तक नहीं उठाएंगे इनसान जब तक कि उनसे चार सवालात नहीं किया जाएंगे चार में से एक सवाल वान शबा भी ही उसकी जवानी के मुटालिक पुछा जाएगा कि जवानी उसमें उसने कहां सर्फ की जवानी उसकी किस चीज़ में गुजरी कहां जिन्दगी गुजरी उसने अल्लाह तबारक उताला कि अल्कियामत के दिन ये सवाल करेगा जबके इससे पहले जो लफ़ हदीस में आया है वो उम्र है और उम्र में जवानी भी आती है उम्र में उम्र के मताले सवाल क्या जाएगा कि आपको अल्ला ने जो उम्र अता की साड़ बरस, सत्तर बरस ये कहां गुजरे कैसे गुजरे क्या इससे जवानी नहीं होगी जवानी भी होगी उसको अलग से दिक्र किया गए इससे अहमिट मालूम होती है जवानी की वाईंशबाबी वी मञफना लघ ताला जवानों से पूछएगा जवानी कहां गुजरे लहाजा अल्ला की अबादत में जवानी सर्फ हो ये अहद कर ले हम जवान हैं मैं 18 साल का हूँ 15 साल का हूँ या 20 साल का हूँ या 21 साल का हूँ मेरी अमर मेरी जवानी इन्शालला अल्ला की अबादत में गुजरेगी ये बहुत जरूरी है अहद करना मैं खेल कूद में एश व इशरत में नफ्सानी खाहिशात की तक्मील में मनमानी दोस्तों के साथ खेलते हुए हराम चीजों का इर्तिकाब करते हुए और दीन से दूर होकर मेरी ज़आनी नहीं गुजरेगी बल्के Allah की अबादत में मेरी जवानी गुज़रेगी और इसके लिए सबसे अहम मसला इल्म हासिल करना है क्यूँ? इसलिए के अबादत में जिन्दगी गुजारना है अबादत सही हो रही है या गल्त? अबादत में सही करू तो कैसे करू? किस عبادت को सही अबादत कहते है सही और गलत का फर्क हक और बातिल का फर्क अगर मालूम हो सकता है तो वो सिरफ इल्म से मालूम हो सकता है खाब नहीं आएगा जुआन को कि ए जवान तूने अरादा कर लिया है कि तेरी जवानी आलाके दीन में सर्फ होगी नई ना कोई चीज आके बताने वाली ये इससे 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 इन्सान को पता चले कि वोजो कर रहा है या बोल रहा है सिन्दगी गुजार रहा है सही है दुरूस्थ है अल्ह त 때문에 चाहता है वैसे है इसका रास्ता मालूम करने का सिर्फ इलूम है इसलिए शरीयत इसलामिया ने इल्म पर उबारा और इस बात का हुक्म दिया कि इल्म हासिल करो और इसलिए इल्म की फ़जीलत मुझे ज्यादा इल्म अता कर कोई चीज ज्यादा नहीं मांगने के लिए ल्ला ने कहा है ना माल ना दौलत ना दुनिया ना नेमतें सिवाए इल्म के गोर कीजिए ज्यादती का मतलब ज्यादती की कोई लिमिट होती है किसको बोलेंगे ज्यादा रभी जिदनी इल्मा ऐ ус मेरे रभ मुझे ज्यादा इल्म दे ज्यादा मतलब क्या एक किताब पपड़ लेना तो किताब पड़ लेना एक तकरीर सुनना एक आलिम की सुऩत में एक दरस को या एक इल्मी दोरे को अटेंडिड कर लेना या 40 दिन का कोई कोर्स कर ले ना 10-15 दिन का कोई कोर्स कर लेंगे तो ज्यादा इल्म आगए आपके पस ज्यादती की कोई लिमिट नहीं होती है रब्भी जिदनी इल्मा ए मेरे रब मुझे ज्यादा इल्म अता फर्मा अध्यादा नभी इसल्म को दूआ सिका रहा है और अध्यादा का हुक्म वकुल आप कहीए आप ये दूआ कहीए पढ़िये ये दूआ क्या रब्भी ए मेरे रब जिदनी इल्मा मुझे ज्यादा इल्म अता फर्मा जब Allah ताला स्jadiादा सियाधा try वालाजीन आमनु मिनकुम वाल्दीन उटूल आउतूलयमून वाल्लदीन लायालमून कह दीजिए, वो लोग, वो जवान, जो इल्म हासिल करते हैं, और वो जवान, जो इल्म हासिल नहीं करते हैं, क्या दोनों बराबर हो सकते हैं, नहीं, क्यूं, इसलिए कि वो जवान, जो इल्म हासिल कर रहा है, वो खेर पर है, जन्नत के रास्ते पर है, अल्ला ताला इसके ज आल्म तलब करने की नभी दिर सलाथ स्लाए लखेश ल trades में फर्माया ि मन्सल 75 form वी यल्तमी सुफू फी ईरमा सहल लह भी सहललाहु भी कुरिक ल ली जन्ठ जो इनसानu ilm气 तर एपन इंग्दे उनम की तलफ में निक्ले इल्म हासिल करने के लिए निकले हुए हैं, तो आलाह तबारकोटाला जन्नत का रास्ता असान करता है, नंबर एक जन्नत, नंबर दो रास्ता, नंबर तीन, आसान होना, जन्नत हम सब की खाइश है जिसको जन्नत बहुत बड़ी नहमत है ये घर है मुत्तकियों का, अहलुल इमान का, अहल अमल साले का जन्नत सब को चाहिए जन्नम किसी को पसंद नहीं है न कोई चाहता है ये और बात है कि चलता उसी रास्ते पर है लेकि पूछो तो वो नहीं बोलेगा, कि मुझे जहन्नम जाना है, लेकि ändख जा रहा है उसी रास्ते पर, अजीब मसला है। बुल्डाना जाना है और अंगबाद का रस्ता पकड़ा हुआ है और हमाँ जाना है क्या है नांदेड का रास्ता पकड़ा हुआ है परहाल ये एक अलग परिशानी है तो हरे एक को जन्नत चाहिए एक चीज़ दूसरी चीज़ जन्नत का रास्ता होता क्या है आदमी चाहता है एक चीज़ लेकिन चलता है किसी और रास्ते पर और वो समझता है कि मैं सही रास्ते पर जा रहा हूँ यह बड़ा प्रोबलम है एक आदमी को उसका बुरा आमल उसकी नजरों में अच्छा बता दिया जाए अल्ला ने गुरान में फरमाया अफमन जूयन लहू सूऊ वो इनसान जिसको उसका सूए अमल बुरा अमल मुजयन किया जाता है अच्छा दिखाया जाता है वो अपने बुरे अमल को वो अच्छा देखता है जब अपने बुरे अमल को वो अच्छा देखता है तो वो करता रहेगा है ना करता रहेगा उसको और करते करते चले जाएगा और समझेगा कि मैं अच्छा आमल कर रहा हूँ कितनी बड़ी मुसीबत है देगा जैसा कि किसी शाहर ने कहा वे इनकुनत ला तद्रीफ दिलका मुसीबा वे इनकुनत तद्रीफल मुसीबत वादम नहीं मालूम है तो परेशानी है मालूम होना बड़ी परेशानी है बेरहाल बड़ात के मुतालिक इमाम सुफियान थौरी रहमतुलाले का कोल यहां मुझे याद आता है बड़ात को अगर आदमी बड़ात ना समझे अच्छा समझ के अमल करे तो उसके लिए कैसा खत्रा होता है देखिए इमाम सुफियान रहमतुलाले बेहान फरमाते हैं बड़ात अहब इला इबलीस मिनलमासिया फइनलमासियत कद युताब मिनहा वइनलमासियत ला युताब मिनहा कहते हैं इमाम सुफियान रहमतुलाले बिदाद इबलीस, जो सरदार है शेतानों का, बिदाद इबलीस की नजर में गुना से ज्यादा पसंदिदा है बिदाद, बिदाद गुना है या नहीं है, गुना है हर बिदाद गुना है, है या नहीं, हर गुना बिदाद है, नहीं है इबलीस की नजर में बिदाद गुना से ज्यादा महबूब है महबूब, ज्यादा महबूब, महबूब सब है उसके नजदी आद्मी गुना करे उसको अच्छा लगता है आद्मी बिदाद करे उसको ज्यादा अच्छा लगता है क्यों ये भी गुना है ये भी गुना है कहते हैं आदमी गुना कर रहा है तो तौबा कर लेगा आदमी गुना कर रहा है तो तौबा कर लेगा लेकिन आदमी बिदाद करेगा तो तौबा नहीं करेगा क्यों इश्रिय के गुना करने वाले को मालूम है कि मैं गुना कर रहा हूँ सिंपल है भाई कोई मुश्किल नहीं है सवाल गुना करने वाले को मालूम है कि मैं गुना कर रहा हूँ तो वो जब पता है उसको कि मैं गलत काम कर रहा हूँ छोड़ देगा उसको आखिएदे कोई नसीयत करेगा चोड़ देगा एक आदमी बिदद कर रहा है क्या उसको गुना समझज के करता है हो सुना समझ के करता है अच्छा काम समझ के करता है तकर्रुबिल्लाह मैं अलोगे गरीब जा रहा हूं वे यही प्रॉबलम है बिदद का तकर्रुबात उसको समझते हैं पुर्बात इलाल्ला समझते हैं छोड़ेंगे उसको एक आदमी जिसको अच्छा समझ रहा है हलांके गलत है छोड़ेगा उसको नहीं छोड़ेगा इसलिए इबलीस चाहता है कि बिदत ज्यादा अग्षो तो जन्नत का रास्ता मैं इसलिए दे रहा जन्नत उसका रास्ता एक आदमी समझ रहा है हाँ यही रास्ता है जन्नत का जैसे मिसाल के दूर पर शिर्क कर रहा है वो समझ रहा है मैं तोहीद के रास्ते पर हूँ शिर्क कर रहा है बिदत कर रहा है गलत अमल कर रहा है और वो समझ रहा है कि मैं बिलकुल जन्नत की रास्ते पे जा रहा हूँ कितनी अबादते कर रहा हूँ इसकी अबादते शिर्क पर मुनहसर है उसकी अबादते बिदाध पर मुनहसर है गलत हैं सुन्नत की मुखालिफते हो रही है और वो समझ रहा है कि मैं जन्नत की राह पर लगा हुआ हूँ समझ रहे हैं तो रास्ता सही जन्नत का मालूम होना ये नहमत नहीं है बहुत बड़ी नहमत है एक तो जन्नत नंबर दो रास्ता अच्छा पिर रास्ता आसान होना रास्ता मुश्किल भी होता है, रास्ता असन भी होता है ना अभी और अबास से कल जब यहाने का मसला हो रहा था तो हमारे जो जो जिम्मेदार है ने, लाजजाए खेर दे आसन रास्ता पूझ रहे थे क्यों? क्यों कि बाई जल्दी से जाएंगे, सुकुन से जाएंगे आदमी आसानी चाहता है तो इल्म है मेरे नौजवान भाईयो प्यारे नौजवानो इल्म कितनी बड़ी दौलत है अल्ला के नभी ऐसलिम कैसी बड़ी खुशकबरी सुना रहे हैं जो इल्म की तलब में निकलेगा अल्ला ताला उसको जन्नत का रास्ता आसान कर देगा अल्ला आसान कर देगा जन्नत का रास्ता उसके लिए जब रास्ता मिल गया जन्नत का रास्ता और वो भी आसान हो गया वो जाएगा उस रास्ते पर इंशाल्ला क्यों? क्योंके इल्म हासिल कर रहा है इल्म से रास्ता मालूम होगा और आसानी से कैसे जन्नत में जाएगा ये भी मालूम होगा और इन्शालला ला की बनाए हुई जन्नत का वो मुस्तेख होगा ला की बनाए हुई जन्नत का वो अखदार होगा لہذا علم کی یہ بہت بڑی فضیلت ہے لہذا نوجوانوں کو چاہیے सबसे پہلا असल मसला اللہ के दीन का इल्म हासिल करना अल्ला के दीन को समझना इल्मसे तफक्को आता है दीन को समझना प्रेशानी क्या है? नوجوان चाहता है कि वो दीन पर रहे आज एक जस्बा होता न अंदर से कुछ करूंगा मैं मैं कुछ करना चाहता हूँ मेरी गूर अच्छी चीद है क्या करोगे आप मैं दीन पर अमल करना चाहता हूँ मैं दीन के लिए कुछ करना चाहता हूँ बेशक करना है जरूरत है दीन के लिए कुछ करने की और नौजवान जितना कर सकते हैं बुड़े या बच्चे नहीं कर सकते हैं उनकी उमर के तकाजे अपनी जगाहें मसाहिल उनके साथ होते हैं नौजवान जितना दीन के लिए खिद्मत कर सकते हैं या दीन की खिद्मत कर सकते हैं उतना कोई और नहीं कर सकते हैं तो दीन की खिद्मत होगी नौज़ान से, लेकिन किब सही खिद्मत होनी है, कब जब वो लगे के दिन को समझेगा जिस को कहते है, तफ़को फिद्दीन तफ़को फिद्दीन दीन को समझना ये बहुत अहम रोल है नौजमान का, कि वो अल्ला के दीन को, शरीयत को वही जो अल्ला ने उतारी है, उसको समझे, मसला क्या है, दीन को समझता नहीं है नौजमान, क्यों? इल्म नहीं है, इल्म से तफक्व आता है, और तफक्व कितनी बड़ी चीज़ है, दीन को समझना कितनी बड़ी चीज़ है सुनी है नबी आले स्वाइब ने फरमाया मैं यूरिति लाहु बही खेरा युफकिहु फिद्दीन अल्ला ताला देखिए हदीस चोटी है बड़ी अधीम हदीस है अल्फास मुख्तसर है अल्ला ताला जिस से खेर का इरादा फरमा ले यूरितिन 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 यूरित इस हदीश में तफक्व फिद्दीन की एहमियत और फजिलत मालूम होती है अल्ला की शरीयत को समझना अल्ला के दीन को समझना ये समझ कैसे हासिल होगी इसके मुख्तलिफ वसायल जरी है जैसे ये कि आप इल्म हासिल कीजिए उल्मा की सहबत इक्तियार कीजिए अरबी जबान जानिए नासिख और मनसुख को देखिए आप पहचानिए असूल और दवाबित कवाइद होते हैं दीन के दीन को समझने के लिए वो हमारा मौदू भी नहीं है हम उस पे तफसिल से आपको बात भी नहीं कर सकते हैं वक्त भी नहीं उसके लिए असल मौदू जो है उस पे हम रहेंगे तो नौजवान की जिमेदारी है वो चाहता है कि दीन के लिए कुछ करे दीन पर अमल करे दीन को नशर करे तो जरूरी है कि वो इस दीन को समझे शरीयत का तफक्व हासिल करे दीन की समझ नहीं होने की वज़े से अगर वो गलत समझेगा जैसा अल्ला दीन समझना जैसा समझने का चाहिए समझने का हक है वैसे न समझे जिसको इमाम शाफिर रहमतुला ने बियान फरमाया मुराद अल्ला को ना समझे मुराद ए रसूल समय को ना समझे कलाम उल्ला तो पढ़ता है कलाम उल्ला तो पढ़ता है मुराद अल्ला नहीं समझता है कलाम ए अधिस कलाम पढ़ा मतलब नहीं समझा कुरान पढ़ा तफसीर नहीं मालूम हदीस पढ़ा हदीस की तफसीर नहीं मालूम है हदीस की तश्री नहीं मालूम है तो ये समझ का गुसूर होगा जब ये चीज आएगी प्राबलम तो फिर तो उल्टा समझेगा हलाल को हराम, हराम को हलाल जाइस को नाजाइस, नाजाइस को जाइस गलत रास्ते को सही रास्ता समझेगा बातिल को हक समझेगा, हक को बातिल समझेगा जब वो समझेगा गलत तो अमल भी गलत होगा, फिर उसकी दावत भी गलत होगी फिर उसके लिए जो कुछ वो करेगा सारी चीदे गलत होगी इसलिए बहुत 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 जरूरी है एई नुजवानों अल्ला के दीन को समझने की कोशिश करो सिर्फ जजबात नहीं काफी है कि हमारे दिल में जजबा है काफी जबात बहुत अच्छी जीदे लेकिन इन जजबात को सही रुख देना अल्ला की शरीयत को अल्ला के नासिल कitez दीन को समझना जरूरी है खबारिज नहीं समझे जजबे थे कुछ करना चाहते थे दीन के लिए عمل بھی کرتے تھے नमाज भी पढ़ते थे पुरान भी पढ़ते थे दीन पर अमल भी था जजबात थे अमल था तफक्को नहीं था तफक्को नहीं था अल्ला के दीन को नहीं समझे और खवारिश के मुदालिश जो हदीश याई उसमें किया शबात थे नौजवान थे कम उमर थे जजबे वाले थे समझे नहीं दी इनको तो क्या किया आयत का मतलब एक था लिया एक कुफर के फत्वे लगा दिया जब समझने का प्राब्लम आया तो उससे तक्फीर आया खुरूज आया देखे एक गलती अगर हो जाए बुनियादी तो फिर उसका खुम्याजा भुगतना पड़ता है बहुत सारे बुरे नतायज उसके सामने आते हैं जब बुनियादी गलती हो जाए तो खवारिश की बुनियादी गलती क्या थी कि उन लोगों ने की शरीयत को ला के दीन को नहीं समझा जो नौजवान थे अगर हम हमारे नौजवान अल्ला के दीन को नहीं समझेंगे तो क्या होगा गलतीयां होंगे मिसाल के तौर पर खुरूच मैं छोटी सी मिसाल देता हूँ मिसाल चली आपके सामें में पेश करता हूँ नौजवाने पड़े लिखे जूकर टड़े मिसाल समझना इंशालला आसान होगा समझाना मेरा काम समझना आपका काम इंशाला बुराई को हटाने का हुकम है इसलाम में या नहीं बुराई एक वो इनसान जिसके दिल में इमान हो इमानी खीरत हो बुराई को पसंद करेगा ने करेगा बुराई को पसंद नहीं करेगा जब उसके अंदर दीनी मिजाच पैदा हो जाएगा चलिए अगर बाश्शा मुसल्मान है उसके जिन्दगी में बुराईया हो रही है बाश्शा मुसल्मान है उसकी जिन्दगी में बुराईय है क्या करना शरीयत ने कहा बुराईय को हटाओ नभी ऐसलिए ने फर्माया बलके उससे पेले एक आयत पढ़ दूँ, एक हदीश पढ़ दूँ मैं कुंतुम खेर उम्मतिं अखरिजत लिन्नास तामुरून बिल्मारूफ वतनहून अनिल्मुनकर तुम खेर उम्मत हो, निकाली गई हो लोगों के लिए तुमारा काम, भलाई का हुकम देना, बुराई से रोकना, अल्ला पर उमात रखना है न यह मालूम हुआ कि उम्मत की एक जब्मारूफ नहीनिल्मुनकर हैना यह फरिधा, फरिधा है, फर्द िंड जी, कि आप भलाई का हुकम don, बुराई से रोको हदीस आईए, देखिए हदीस में नभी ऐस सवे ने फरमाया नभी असे नहीं नाइस ने बुराई देखो तो हाध से रोको हाध से नहीं रोक सकते हो सबान से रोको दिल से रोको और ये अज़ाफ दरजे का प्रमान अायत पढ़ लिया नो जवान हदीस भी पढ़ लिया आप देखता है बाश्चाह में बुराई है मुसल्मान बाश्चाह है बुराई करा है बुराई कर दो शराप पिता है शराप बुराई है ना क्या करेगा वो अगर दीन को नहीं समझेगा अब बुराई को हटाना है यहाँ पर शरीयत का हुकम है वो बहुत है आयत में भी है अमरभिल मारू नहीनल मुनकर हदीस में भी नहीनल मुनकर का हुकम दिया गया है लियाजा मैं हटाओंगा अब मैं जाके तो हटा नहीं सकता हाथ से मैं बोलूँगा भाई मैं खूब बोलूँगा जबान से मैं जबान से खूब बोलूँगा चाहे मुझे मारा जाए पीटा जाए कुछ पर जल्म हो जैसा भी हो मैं बोलूँगा खूब आशा के बारे क्या ये सहीं इसने समझा है गलत तफको की कमी है यह नहीं समझा वो ना वो आयत समझा जो अमर बिलमारूफ और नहीं अल्मुनकर के सिलसे में आवारिद हुए ना वो हदीश समझा जिसमें नबी अलस्तु असलाथ और जबान से बुराई को दूर करने का या दिल से बुराई को दूर करने का हुकम दिया उसके कुछ उसूल और द्वाबित है बाश्शा की जिंदगी में वो देखता है तो उसको पहली बात ये जो अमर मिलमारूव नहीनल मुनकर है इसके उसूल है पहले आयत में मुराद अुलमा है आयत से मुराद उलमा है अंबिया और उलमा علماء का काम है बुराई से रोकना क्योंकि उनको मालूम है कि ये बुराई है दूसरी बात हदीश में जो नभी लिए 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 जो इसकी ताकत रखता है मिसाल के तोर पर आपके छोटा नौजवान है उसका छोटा भाई कोई बुराई करता है वो हाथ से उस बुराई को दूर कर सकता है तो वो हाथ से दूर करेगा बीवी में बुराई है हाथ से उस बुराई को दूर कर सकता है जरूर करेगा उसके मातहद कुछ लोग रहते हैं उसके अंडर में कुछ लोग रहते हैं वो हाथ से बुराई को दूर करने पर قादर है और यहां यह बात भी मलहूद रुखी जाए कि बुराई खत्म हो जाएगी तो हाथ से उस बुराई को दूर करेगा यह उसूल है भई अल्लामाफ इबन क्यम रहमत अल्हा ले फरमाते है बुराई हटाई जाएगी शरीयत के हुकम है अगर आपको यकीन हो कि बुराई हटेगी अचा उससे पहले मैं वह थीश का वजाहत कर दूँ हाथ से कौन हटाएंगे जो इस्तिताद रखते हैं जबान से कौन हटाएंगे खतीब, इमाम जो एहल इल्म है अपनी जबान से बुराई को लोगों में बताएंगे कि ये कौम में बुराई हो रही है ये महाशरे में बुराई है इसको दूर करना चाहिए दिल से बुरा समझना ये सब कर सकते है ठीक है, वो अपनी जगा उसूल है अल्लामा इबनल्कयम रहमतुल्ला ले बियान फरमाते है बुराई को हटाया जाएगा अगर आपको यकीन है कि अगर आप इस बुराई को हटाएंगे तो वो बुराई हट जाएगी आप हटाएगी लेकिन अगर आपको ये यकीन हो कि अगर मैं ये बुराई हटाऊंगा इसकी जगा इससे बड़ी बुराई जनम लेगी समया देने बात को अगर आपको यकीन हो कि अगर मैं इस बुराई को रोकने की कोशिश करूंगा तो इससे बड़ा मुनकर जनम लेगा तो आप मत हटाईगे क्यों? आप शरीयत का जो हुकम है वो इसलिए के इजाला हो जाए मुनकर खतम हो जाए लेकिन अगर आप खतम करते हैं तो उससे बड़ा मुनकर होने वाला है तो खतम ना करो आप क्यों? आप जरीया बनोगे बड़े मुनकर के वजूद का नमबर दो अगर आपको यकीन हो कि मैं ये बुराई हटाऊंगा तो इसके लेवल की दूसरी बुराई जनम लेगी आएगी तब भी मत खताऊ क्योंकि बुराई हताऊगे तो बुराई आएगी अगर आपको शक हो तब भी आप बुराई को मत खताऊ ये उसोल है मेरे भाई जवाबित हैं और जहां बाश्शा की मिसाल आई जालिम बाश्शा उसके पास पावर है गुवत है शरीयत ने ये नहीं कहा कि उससे बुराई को खतम करो आप हाँ आप जाकर उसको नसीयत कर सकते हो और उसका असर हो सकता है उम्मीद है गालिब दन है तो ऐसी सुरत में ये आप कर सकते हो लेकिन बगावते करना लिसानी या सिनानी तलवार से या जबान से ये शरीयत ने इसका हुक्म नहीं दिया है क्योंकि इससे बहुत ज्यादा मुनकर जनम लेगा तो तफको की कमी की वज़े से खवारिश ने क्या किया बुराई को जबानों से तलवार से हटाने की कुशिश की बाश्चा से देखिए दीन को नहीं समझे शरीयत के उसूलों को नहीं समझे जिसकी वज़े से वो खुरूच पर आगए तकफीर पर आगए इनिलहुक्म इल्ला लिल्ला हुक्म अल्ला का चलना चाहिए क्या मतलब कि इनसान फैसला नहीं कर सकता है फैसला अल्ला करेगा इनिलहुक्म इल्ला का मतलब लेकिन इस आयद का इस आयद का मतलब क्या है तो दीन को मैं मिसाले दे रहा हूँ समझने के लिए اللہ کے دین کو اے نوجوان میرے بھائیوں سمجھنے کی کوشش کیجئے ہم اصل پرابلم کیا ہے سمجھنا ہے میں ایک اور ایک مثال میرے خاصے بھائی نے بتایا کہ عورتیں لڑکیاں بھی ہیں یہاں پر تو میں ایک مثال دیتا ہوں حالت احرام میں ایک اور ایک مثال میں دے رہا ہوں بات کو آگے بڑھاتے ہوئے حالت احرام میں عورت کے لیے منع ہے نقاب لگانا صحیح ہے نا احرام باندھے عورت تو وہ نقاب نہ لگائے اب یہ ایک مسئلہ شریعت کا اس کو سمجھنا ضروری ہے علم حاصل کرنا تاکہ تفقہ آئے عورت ہماری بہن سمجھے کہ کیا مطلب احرام کی حالت میں نقاب نہیں لگانا اگر وہ نہیں سمجھے گی علم نہیں حاصل کرے گی تو چہرے کو کپڑا نہیں لگائے گی وہ نقاب بنا ہے تو چہرہ کھلا رکھ کے وہ عمرہ کرے گی چہرہ کھلا رکھ کر وہ حج کرے گی کپڑے سے پوچھے گی نہیں وضوح کر کے تچ نہیں ہوگا اس کا کپڑا کیوں اس نے یہ پڑھا ہے یا سنا ہے حالت احرام میں عورت کو نقاب لگانا منہ ہے سمجھیں نہیں وہ سمجھ رہی ہے کہ نقاب کا مطلب چہرے کو کپڑا تچ نہیں ہونا یہ کیسے سمجھے کیا یہ مطلب ہے اس کا نہیں جیسا کہ اسمہ رضی اللہ تعالیٰ نہا یا دیگر امہات المومنین جب عمرہ کرتی چہروں پر چہرے کھلے رہتے ہیں ان کے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ تواف فرماتی جب اجنبی مردوں کا قافلہ آتا اپنے چہروں پر دپٹے ڈالتی تھی دپٹے اوڑنیاں ڈالتی تھی کیوں کیونکہ اجنبی مرد آگئے ہیں جب اوڑنیاں انہوں نے ڈالا تو کپڑا لگا ہے کیا نہیں لگا لگا نقاب نہیں لگایا انہوں نے نقاب نو سپیس ایک الگ چیز ہے چہرے کو کسی کپڑے سے چادر سے کور کرنا ایک الگ چیز ہے شریعت میں منع ہے نقاب لگانا کور کرنا منع نہیں ہے کپڑا لگنا منع نہیں ہے ایک چھوٹی سی مثال ہے تو بتانے کا مقصد نوجوان لڑکیاں نوجوان لڑکے اللہ کے دین کو سمجھئے شریعت کیا ہے کیا مطلب اس چیز کا عقائد کیا ہیں معاملات کیا ہیں آیتیں کیا ہیں حدیثیں کیا ہیں مراد اللہ کیا ہے مرادِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہے کلام اللہ کو میرا ایک جملہ یاد رکھ لینا کلام اللہ کو مراد اللہ پر سمجھنا تفقق صحیح یہ کلام اللہ کو مراد اللہ پر سمجھنا کلامِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو مرادِ رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سمجھنا یہ ہے تفقق یہ کیسے آئے گا کہاں سے حاصل ہوگا کون ہوں گے جو ہمیں سمجھائیں گے گوگل या इंटरनेट या ब्रिदर्स इंग्लिश में तक्रीर करने वाले मराठी में तक्रीर करने वाले तिल्गू में तक्रीर करने वाले नई भाई आहलू किदर बना आगे आप लोग ज़र आगे आगे आईए बाहर से लोग आ रहे हैं उनके लिए जगा नहीं इस तरफ जगा रहे हैं इस से को कवर कर दें ताके बाहर वाले जो हैं उनको भी जगा मिल जाए अल्ला आपके इस कवर करने को कबूल फरमाया मैं तो मैं कहरहा था नौजवानों का सबसे पहला जिम्मा सबसे जरूरी मस्खल यह है कि शरीयत इसलामियां को वो समजने की कोशिश करें द deepen को समझें सवाल पएदा होता है दinação को किस से समझेंगे दğlिन को दीन वालों से समझेंगे अहलु इलि इंसे मसायल पूछेंगे उन से हम दीन की knowledge हासिल करेंगे ना के electronic media से ना लोगों से ना अपनी खाइशाथ से दीन को समझने की कोशिश करेंगे अल्लाह रब लालमीन का हुकम है ऐ लोगों अगर तुम्हें मालूम नहों तो अहलुद्धिक्र अहलुल इल्म से पूछो अहल इल्म उल्मा हैं अल्लाह का हुकम है ये अल्लाह का हुकम है कि हम उल्मा से इल्म हासिल करें उल्मा से इल्म हासिल करें लहाजा हम उल्मा ही से इल्म हासिल करेंगे उल्मा दीन का तफक्क्र रखते हैं दीन को समझते हैं लहाजा हम दीन को आहल इल्म से समझेंगे और उस पर अमल करेंगे फिर उस समझ को दूसरों तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे लेकिन अगर हुलमा से दूरी अख्तियार की जाएगी जैसे के खवारिज ने किया जैसा के बहुत सारे आजकल के लोग करते हैं फिर तो तफक्को सहीं नहीं आ स सकता है तीन की सहीं समझ हासिल नहीं हो सकती है और जिसका खतरा अभी हमने थोड़ी दर पहले मिसालों के जरी आपको बताया कुछ का कुछ समझेंगे शरीयत एक तरफ समझ एक तरफ होगी लहाँसा ये पहली बड़ी जिम्मेदारी नौजवानों की होती है कि वो लाकी श कुन है अब switched रज़ जला नहुमा कुरान की एक आYत कि तफ्सीर में ब्यान वर्माते है ौलिम र और अल्रब्बानी जिसका झिको रभ։नीयून का लफ आता है एक आयत में अब्दुल्य बुन अब्दुल्यम में अब्दुला नहुमा अल्वाते हैं कि रभउनी आलिम होता है जो लोगों को बड़े-बड़े मसाइल से पहले छोटे-छोटे मसाइल सिखाता है यू अल्लमुन नासा सिघारलमसाईली कबला किबारिहा बड़े-बड़े مسائل دین کے بتانے سے پہلے چھوٹے چھوٹے مسائل ان کو بتاتا ہے یہ ہے عالم ربانی اور علماء کون ہوتے ہیں وہ جو اہلِ علم کی صحبت میں رہ کر علم کو حاصل کرتے ہیں موجودہ دور میں علماء کو کیسے پہچانیں گے ہم موجودہ دور میں ہم جیسے ہندوستان میں ہیں یہاں ہم کو کیسے معلوم ہوگا کہ فلا عالم ہے اس کے لیے ایک آسان طریقہ یہ ہے ہم دیکھیں گے نمبر ایک کیا وہ ان اداروں سے فارغ है जहां पर किताब और सुनत की खालिस तालीम दी जाती है मदरसे जामियाद क्या वो किसी मदरसा या किसी जामियाद से फारिग हैं तो वो औलमा होंगे इसकी क्या दलील है कोई बुच असल क्या दील को समज़ ना है हर दलील आदमी समझतا ही नहीं है दलील तो होती है लेकिन आप समझ सकते हैं कि यह मसला है पहले है सनद क्या ही है पिखमांकर मिखार कि या हद्दान 암मदatha ibn Rumh फेक है इस ऊंद आ हमसे इम इमाम मुस्लिम रहम तुलाली फरमाटे हैं हमसे अधि elaborता हैं कि हमारे उस्ताइद फ्लान इन वो कहते हमसे अधिस बयान कि हमारे अस्ताइद फ्लान ये क्या है सिल्सला तसल्सल ये है इल्म तो उन्होंने उनसे लिया उन्होंने उनसे लिया तो आज जो मदारिस हैं जामियात हैं वहां से जो फारिग होते हैं वो उलमा हैं नभी सहाबा कौन से मदर्से से फारिग थे कोई पूछ है आरे मदर्से नभवी से फारिग थे कौन सी यूनिवर्सिटी से वो फारिग थे जामिया मुहम्मधिया से फारिग थे मुहम्मध से खुदे की यूनिवर्सिटी है भई दीन उन से आया सुफ़ा मदर्सा जामिया नहीं था आप क्या समझते हैं या हम क्या समझते हैं या उनिवर्सिटी का मतलब बच्छों को पढ़ाये तो मदर्सा नहीं है चबूत रे पर बैटकर कोE OStad अपने बच्चों को तालीम दे किताb ल्ला समझाए सुन्रत रसूल समझाए वो मदर्सा नहीं है वो जामिया नहीं है घर में बैट कर अगर को अस्ताद अपने बच्चों को शागिर्दों को बताता है दीन सिखाता है क्या वो मदर्सा नहीं है क्या वो जामिया नहीं है मेरे भाई जामिय लुश्री का तस्वर यह नहीं है और शहादा वुलमा वो हैं जिनके पास शहादे होते हैं सहाबा के पास शहादा कुरान से है अधिस से रदियाल्लाहु अनहु रदुआ अन शहादा है असाबिकून लवलून मिनलमाजिरी शहादा है ये सर्टिफिकर्ट है और हदीश से भी सर्टिफिकर्ट उनके पास है मेरे बाद दीन में मेरे बाद जो जिन्दगी गुदारेंगे वो दीन में इखतलाफ देखेंगे फालेकुम भी सुन्नती वसुन्नति खुलफा इर राशिदीन अल्मा ये शहादा नहीं है ये शहादा है और वो बूरी अम्मा जो यमन से आई थी मसले पुछने के लिए नबी अलसलाब से सवालाब पूछे वापस जा रही थी ख्याल आया लोटी आकर पूछती है एल्ला के रसूल से लिए कल अगर मसले मालूम करना हो आप नहीं होंगे किसके पास आओ आप में फरमाया अबुबकर सिद्धी खरदेत उनके पास आओ क्या ये शहादा नहीं है क्या ये सर्टिफिकेट नहीं है तो मालूम हुआ उल्मा वो है जो अहल इल्म से इल्म हासल करते हैं शहादा उनके पास हो सर्टिफिकेट उनके पास हो एक शकल दूसरा तरीका علमा की सहबत में रह कर वो इल्म को हासल करते थे उल्मा जैसे हिंदुस्तान में उल्मा है वह सा उनके गर पर जाते हैं हाथ या लाइबरेरी में या उनके मुकाम पर उनकी सहबत में साल दो साल कुछ महीने रह कर उनसे किताब उल्ला सुलित रसुला को समझते है ये भी उल्मा होंगे ये भी अहलुलिल्म में होंगे अहलुल्दिकर में होंगे जिन से हम दीन हासल कर सकते हैं इसी तरीके से तीसरी चीज इसी तरीके से तीसरी चीज जिसका जिकर علمہ شاہ طبی رحمت اللہ نے अपने किताब में पर फरमाया है नोट है मरे पास इमाम شाट अबी रحمت اللہ نے अपने किताब में बेयान फरमाया है वो भी उलमा होंगे जिनके बारे में उस जमाने के उलमा गवाही देंगा वो भी उलमा होंगे उनसे भी इल्म अख्द किया जाएगा इल्म लिया जाएगा जिनके बारे में उनके जमाने के उल्मा शहादत दें कि ये भी आलिम है इनसे भी इल्म हासल किया जा सकता है इनसे भी दीन समझा जा सकता है मिसाल के तोर पर हिंदुस्तान हमको मालوم करना है आलिम कोन है फारिग हैं ऐसे मदरसों से जैसे जामिया सलफी अबनारस जामिया महमदिया मनसुरा या जामिया दारुस्लाम अमरबाद या इसके लावा बहुत सारे यूपी में, एपी में, करनाटक में इदर उदर बारास्टा में जामियात हैं जहां खाहालिस किताब उसुनत की तालिम दी जाती है कुरान और हदीश की तालिम दी जाती है वहां से पढ़कर निकलने वाले ओलमा है एक शकल दूसरी ये वहां से दूसरी शकल या दूसरी किसम वो लोग जो इनकी सोहबत में रहकर इनसे इल्म हासिल करते हैं और वो गवाई देते हैं कि हाँ इस बच्चे ने इस नोजवान ने दो साल लगाए मेरे पास दीन समझने के लिए दीन को समझा वो भी इस काबिल होंगे कि उसे इल्म हासिल किया जाएगा तीसरी चीत हिंदुस्तान के ओल्मा किसी के बारे में कहें कि हाँ ये भी आलम है इनसे भी इल्म हासिल किया जा सकता है उनको बुलाया जाए ओल्मा की मौजूदगी में वो थीन लोगों को बताएं علماء बेटे हुएं स्टेज़ पर और वो علماء उनको कहें कि हाँ इनको भी बुलाओ इन से तक्रीर करवाओ ये दीन जानते हैं हम है ना हम है पता है ये दीन जानते हैं तो इसी सुरत में वो भी ओलमा होंगे लेकिन अगर किसी के पास certificate नहीं एक किसी मदर assim को नहीं गया जामिया नहीं गया एक चीज़ दूसरी चीज़ किसी आलिम जिसने जामिया रही अधिया disgIlमा मदरसे से उसकी सोहबत में कुछ साल रहकर कुछ मुद्बत रहकर उसने इुसने इन आधिया यह प्हेंसल किया दो दो प्रब्लम मुलक के समाने के आौलमा भी गवाही नहीं दे रहे हैं नहीं बोलतें कि या लिम हैं उस से कैसे लिम लेंगे वह कूशे कि यह ये नौजवानों में जो मरोवियत का आगया न हटाईए इसको इंप्रेस जिसको इंग्लिश में चाहिए आप लोग ये इंप्रेस मत हुजिए मत हुई आप किसी ने जबर्दस इंग्लिश में तक्रीर कर दी क्या बोले भई कौन है ये नहीं अपलोड उनकी तक्रीर स्यादा हैं या मिशाल के तर बने बता आ था हुजद्द्व घ्राब यूट्यूब पर तक्रीर हैं बड़े आलिम बताइए नोजवानों क्योंकि ये बेसिक प्रॉब्लम है हमारे पास यूटूब पर तक्रीर है जिनकी ज्यादा हो बहुत बड़े आलिम एक आलिम है उनकी यूटूब पर एक भी तक्रीर नहीं है फारिग हैं, एहल इल्म हैं, कलाम उल्ला को मुराद उल्ला पर और कलाम से Allanas, और रादर रसूश्स पर समझ ही, समझाता है, पढ़ाते हैं, आजीश प्राजो, तक्रीरе ज्यादा हीं, तो आलिम नहीं हैं, मिसल के तौर आले चाहने वाले फैन फालोइंग नहीं फोटो ज्यादा उनके ओने ये पहचान नहीं है तक्रीर एक फन है एक बड़े आलिम होते हैं बोलना नहीं आता है आलिम होते हैं तो अच्छा फालोवर्स की बात देखें तो चलिए मैं हदीस बता तो हम सब हलूल हदीस है माशा आल हमारा तो अमल जीना उटथना हदीसों पर है लंड एल्लाह क्या आपने मैंने वह घीस नहीं पड़ी जिस अभी ने शुम्हें परमाया खियामत के दिन अंबिया हाएंगे ऐसे नभी आये जिनके पीछे दू लोग होंगे ऐसे नभी आयंगे जिनके पीछे फालोवर वन ऐसे नबी भी आएंगे जिनके पीशे नू क्या वो उल्मा नहीं थे क्या उन्होंने वही को नहीं अदा किया वही का हक क्या उन्होंने दिन की तबलिग नहीं की नौजवान भाईयो समझो बात को क्या ये हदीस नहीं है कि क्यामत के दिन ऐसे अंबिया भी आएंगे क्या नुव अलिएस्लाइश्लाइश्लाइश्लाइश्लाइश्लाइश्लाइश्लाम अलिम नहीं थे अलमा की सोहबत में रहें वरना वो यहाल होगा जो खवारिश का हुआ मैंने बोला कल भी यहां भी मैं बोल रहा हूँ अलमा की सोहबत में रहें तो मिथाल तावई लोग सहाबा की सोहबत में रहें तावई बन गए लोग सहाबा अलमा से दूर रहे खवारिज बन गए अगर हम अलमा की सहबत में रहेंगे दीन की सहीं समझ होगी अपना किरदार अदा करेंगे इसलाम को समझेंगे इसलाम पर सहीं अमल करेंगे लेकिन अगर अलमा से दूर रहेंगे तो फितने ही फितने हैं मुझूदा जौर फितनों का दौर है और आप नौजमानों टारगेट हो अल्हा के नभी ﷺ ने फितनों की खबर हदीसों में दी ए अल्लाहु अकबर बहुत सारी हदीसें हैं मुहत्थिप्सीन अल्लाहराएं वर्माय उन पर किताबुल फितन बाबुल फितन के नाम से तमाम आदिश को कोट कर दिया है जो फितनों के मुतालिख है उनमें से एक हदीथ नभी आले स्मूछ असलाथ उसलाम ने फरमाया कि फितने ऐसे आएंगे जैसे रात का अधेरा जो स्लोली आीसता-इसता फैलता जाता है ऐसे फितने आएंगे आईसता-इसता फैलते जाएंगे युस्बिहु रजुलु मौमिना व्युमसी काफिरा وयुमसी मौमिना व्युस्बिहु काफिरा यबि अजिनहु बार्दिम मिन धुनिया नबीdu S.S.We. आमने फ्रमाया कितने खञदरनाक होंगे जो आइसपाइस्पा फैलते जाएंगे जैसे डॉर्क्रिस शाम का अंदेरा या रात की तारीक ही फैलती है उसका अथर कैसे होगा सुबा उठा ता इमान वाला था श Cela शम तक काफर हो जाएका हाँ शाम को एमार वारा था सुबह तक काफर हो जाएका दुनिया के हसूल के लिए दुनिया की लालच में अपने दीन को नीलाम कर देगा दीन को बेचता लिगा कितना खतरनाक मसला है क्या ऐसा फितना नहीं है आज के दोर में इलक्रोनिक मीडिया या दीगर रास्तों से फितने आ रहे हैं तार्गेट ओ नौजमान हैं मुसल्मान कि इनके सेहनों से खेलो मारिंड वाश को रहिंका उलमा से दूर करो रियाल का आलिम बनो बताओ बताओ ये ये रियाल वाल आलिम है रियाल जितना पड़ेगा जेब में उत्ता बोलेगा है ये डालर का आलिम है डालर तो नहीं दिरहम का आलिम है जितने दिरहम डालेंगे उत्ता बोलेगा है ये कुर्सी के उलमा है ऐसे उल्मा को बदनाम करो ये दुश्मन की चाल है उल्मा को पहले बदनाम करो जब उल्मा बदनाम हो जाएंगे उनकी चोटी चोटी चीज़ों को बड़ी बड़ी करके बताओ उल्मा बदनाम हो जाएंगे जिनके पास इलम है जिनसे इलम जो दीन को समझते हैं समझा सकते हैं तो फिर क्या होगा उल्मास से लोग बदजन हो जाएंगे नोचवाद पहले इसको दूर करो हटाओ महां से जहां से यह बस सकता है हट गया अब आपका है क्या बोलता हो इंग्लिश में दौब बाल इस इन यूर पॉकेट प्ले जैसे भी प्ले दरना मेरा बाल आपके पॉकेट में है जैसे खेलना है खेलो अलमा से दूर कर दिये अब कुछ भी नहीं है अब इसको जो बताओ वो अकिदा लेगा जो मनहज तो वो लेगा जो आमल बताओ लेगा इसके अखलाक को तबा करो इसके धिमाग से खेलो इसको जो है अल्ला से दूर करो इसको दीन से दूर करो इसलाम से दूर करो मनहज इस शर्व उसुल इतिकाद अहल सुन्ह जमाह में इस वाकि को निकल किया है अब्दुल्ह बिन मुबारक रह्मतुल्ह बियान फर्माते हैं अब्दुल्ह बिन मुस्लिम नाम का एक शख्स मर्व इलाकी का था अल्लामा इबन सीरीन रह्मतुल्ह आले के दर्स में बैटता था एक Test Slak के साथ उसना बैटना शुरू किया उनकी सहोबत उसने इक्तियार किया उसके बाद खाब देखता है खाब में उसने देखा अब्दुला बिल मुस्लिम ने कि वो ऐसी कौम के साथ जा रहा है कुछ लोग हैं जो प्यारे नभी सुलम के जनाज़े को उठा कर जा रहा है ये भी उनके साथ जा रहा है ता जुबवा इसको ये कैसा खाब है वै उठा पूछा इमाम मालिक से इमाम मालिक रह्मतुला ने बेयान फरमाया कुम मामन तुझालिस या तुम तुम्हारा बैटना उठना कि लोगों के साथ तो बता दिया उसने कि मैं पहले अल्लाम इबन सीरी रह्मतुला ने के साथ था बैटता था उनकी मजलिसों में अब मैं मुटसुला के साथ बैटता हूँ तो इमा मालिक रहभी तुला रहे हैं उसके खाब का मतलब बताया तुम उन लोगों का साथ दे रहे हो जो प्यारे नभी ऐसले लाईवी शरीयत को जिन्दा दफन करना चाहते हैं तुम उन लोगों का साथ दे रहे हो जो नभी ऐसलेम के लाईवी शरीयत को तफन करना चाहते है ये वाकिया हमें बताता है खुतुरत को नुकसान को अगर हम एहल इल्मस से दूर होंगे एल्मस को बदनाम करके उनसे दूर करने की साधिश एक फितना चल रहा है मौजूदा दोर में चाहे वो अरब के उल्मा हो या अजम के उल्मा हो उनको बदनाम करना उनसे नौजमानों को दूर करना ताके हमारे हदफ को हम पूरा कर सके हमारे टार्गेट को पूरा कर सके ये दुश्मनों की एक बहुत खतरनाक चाल है इस चाल में आप न पढ़ें वरना बरबाद हो जाएंगे उलमा मिथाल जैसा के सलफ सालिहीन ने मिथाल दी मिथाल सलफ ने मिथाल दी के उलमा सितारों के मानिन है उलमा सितारों के मानिन है जिन से रोशनी इनसानों को मिलती है नूर मिलता है फायदा हासिल होता है लहाज़ उलमा को से दूरी अख्तियार हर्गिस न करें वरना तमाम चीजों का नुखसान होगा इसी तरीके से मेरे भाई मनहच का एक बहुत बड़ा प्राबलम है हमारे नौजवानों को चाहिए कि वो किताब लाखिर वो इसे तो आगई बाद लेकिन मनहच को अपने ठीक करने की बहुत जरूरी है सलिफ सालिहीन का क्या मनहच था तमाम अमोर में सिर्फ कलाम लल्ला सुनत रसूल को समझने ही नहीं उसके इलावा इस्तिमबात में अमल करने में किसी पर हुकम लगाने में कोई गुना करता है तो उसके बारे में उसके साथ हमारा रविया कैसे होना चाहिए कोई गलती करता है तो उसके साथ हमारा रविया कैसे होना चाहिए क्या हर कुफर करने वाला काफिर होगा क्या हर शिर्क करने वाला मुश्रिक होगा हमारा हुक्म लगाना क्या मैं इस लेवल पर हो कि मैं हुक्म लगा सकता हूँ मैं कह सकता हूँ ये काफिर है क्या मैं ये कह सकता हूँ कि ये मुश्रिक है मनहज میں हमारा सही होगा लहाँ अगर हमारा मनहज सही हुआ तो हम कामयाब होंगे हम Kara के नहीं लहอง को जो सही मनहज से हट जाते हैं किस चीज़ की वईद मनहज छोड़ोगे सलिफ 치ालेहिन का रास्ता छोड़ोगे जो रास्ता दीन के समझने के लिए अपनाओगे उसी रास्ते पर लगा दिया जाएगा और जहन्नम की आग में फैक दिया जाएगा ये वईद है मेरे भाई इसी तरीके से दूसरी आयतों में भी वईदे आई हैं अगर हमने सलफ सालहिन अहल الحदीश के मनहच को छोड़ दिया और किसी और मनहच को अपना दिया जैसे राए से दीन को समझना लोगों से दीन को समझना अपनी अकल से दीन को समझने की कोशिश करना जजबाद से दीन को समझने की कोशिश करना वगएरा ये सब गलत मनाहिज हैं अपने आपको इन मनहजों से बचाना बहुत जरूरी है इसी तरीके से नوجवानों का किरदार ये होना चाहिए वो आला दर्फी से काम लें बहतरीन अखलाक का मुझाहरा करें अच्छे अखलाक उनकी जिन्दगी में आएं ताके उनकी जिन्दगी कामियाब हो सके नबी ये सबसे बड़ी नेकी का नेकी हो मैं आप अप अपने लिक्र किया बहुत सरी अधीस देशने में आई है अच्छे अखलाक आपने बेयान फरमाए अच्छे अखलाक के जरीए आदमी वो मरातिब पाता है जो नेकी हदीस बेर नबी ये सबसे नेकी हरुने का नवजवानों का करदार आला होना चाहिए बहतरी रखलाक का मुझारा करना चाहिए चाहे वो उनके अखलाक उनके वालेन के साथ हो या अपने दोस्त अहबाब के साथ हो या एहल इल्म के साथ हो या किसी और के साथ हो अल्मुहम ये कि अच्छे अखलाग का मुझारा बहुत जरूरी है इसी तरह मैं एक हदीस बताना भूल गया आपको शुरू में जुन्दब बिन अब्दल्ह रदियल्लाहु तरह नों फरमाते हैं नौजवान जो मैं बता रहा था थोड़ी दिर पहले ज़्यादा तफसील से कि इल्म हासिल करो अल्ला के दिन को समझ दे की कोशिश करो इसकी अहमियत इस अधीस चे मालूम होती है जुन्दब बिन अब्दल्ह रदियल्लाहु तरह नों फरमाते हैं कुना गिल्माना हजावरा मार रसूलिल्लाही से लिए सल्म फटाल्मना अईमान अईमाना फ़स्ददना भी इमाना वइनकुमल्योम तताल्मूना अईमाना ग्रॉद्ध जो सहाबी हैं जुन्दु बिन अब्द रदिय लाह उतला न फरमाते हैं सुनो, हम जब बच्चे थे छोटे से हम जब छोटे बच्चे थे नौजवान थे नभी असलाओं चेसाथ तो हमने एमान की तालीम हासल की पॉर्ण की तालीम से पहले हमने इमान को सीखा कुरान सीखने से पहले फिर हमने कुरान पढ़ा तो हमारा इमान कुरान से ज्यादा हो गया तुम लोग क्या करते हो इमान से पहले कुरान की तालीम लेते हो कितनी बड़ी बात बताई देगी इल्म इमान को सीखा कुरान के सीखने से पहले इमान कुरान और हदीश की रोश्टी में सीखा कुरान की तालीम से पहले किताब और सुन्त की रोश्टी में इमान किसको कहते हैं इमान की जिदों पर लाना चाहिए ये सीखा फिर कुरान पुड़ा जो दलीले हैं तो इनका इमान और बढ़ गया और तुम क्या करते हो कहते हैं अपने शागिर्दों से कि तुम इमान से पहले कुरान की तालिम हासल करते हो आईए हमारे नौजवानों को आज देखें क्या है बें इनका मामला ना इमान की तालिम ना कुरान की तालिम ना इदर के रहे, ना उदर के रहे ना इमान किता, कुरान ना इमालूम सही, ना इमान इमान का डेफिनेशन अगर मैं पूछ उसरे what is इमान बताईए, कौल अमल या तस्दीक क्या इमान बढ़ता है, क्या इमान गड़ता है उसूल बैसिक्स है लेकिन अफसोस कि हमारे नौजवान वो नहीं जानते हैं बात करते हैं माजरत के साथ कहों में आप बात करते हैं तो फत्वा बड़े बड़ी बाते वो सौदिय अरब यमन में क्यों खुसा ओ किदर की बत उधर की बत वो हालाद उनको मालूम मलिक सल्मान को मालूम वहां के आलाद मालूम क्या हुआ आपको क्या मालूम आप का है बुल्डाना वो का हैं सौदिया है मौलमा हैं किसलिए गए क्या हुआ वहां क्या हुआ था हुथीन कैसे घुसे खतम करने के अहलु सुना को कोशिश किए वहां के बाश्या को खतम करने की यमन के बाश्या को खतम करने की साधिश किए कोशिश किए खतम करने की वो पना लेने के लिए भागा रियात को और सौधियर अरफ सुना ने पना वांगे गा कि हमारे मुल्क को ये हुथियीन या हलुल राफदा बर्बाद करना चाहते है मदद कीजिए बचाईए हमारे मुल्क को अहलुसुना का खात्मा हो जाए गए अमन से बलकि इतना नहीं सौधिया के बौर्डर पर आ गए हरमैन को खतम करना अबुबकर उमर रदियल्लाहुत अनुमा की लाशों को निकाल कर सूली पे शड़ाना ऐसी बाते वो कर रहे हैं ऐसे उनके मासाए मेह बुरे मदद कीजिए वरना हमारा मुल्क भी गया हरमैन पर भी उनका कब्जा हो जाएगा मक्का मदिना पर कब्जा करना चाहते हैं ये तुश्मना ने पचाएए कुछ कीजिए तो इन्होंने उल्मा से फत्वा लिया उसके बात क्यों क्या मालुम हम को यह बैटकर फत्वा वहां के बारे में उल्मा के बारे में बड़े बड़े उनका मनहज अभी नहीं हो पहले अहलुलादीस में से अब अहलुलादीस में से नहीं हो वो पहले सलफी थे अब सलफी नहीं है अच्छा सलफी बोल सकते हैं अहलुलादीस नहीं बोल सकते हैं अलुलादीस नहीं बोल सकते हैं क्या क्या बाते करते हैं बेसिक्स नहीं मालुम है चो असल चीदे वो नहीं मालुम है जो इक जरूरे बाग्वा बताओ है अलभ यादा अगे मुझे एक बता ही है रेक एक 一樣 हुद्मेदर होती है यहु नहीं होती है नभी ले सना tileosen नमेह नाव में परमाई तुम सब जिम्हारा हो तुम सब अने अपनी जिम्हारी के मुतालिक आजे जाएगा। बाश्शा जिम्मेदार है अपनी जिम्मेदारी के मुतालिक सवाल किया जाएगा आदमी अपने घर का जिम्मेदार है उसकी जिम्मेदारी के मुतालिक अल्ला उससे सवाल करेगा और अपने शोहर के घर की और बच्चों की जैसा कि मुस्लिन अहमत की रिवायत में लोलत का भी लफ्स मिलता है तबरानी की रिवायत में जिम्मेदार है और जिम्मेदारी के मुतालिक के दिन पूछी जाएगी काम करने वारा अपने मालिक के माल का जिम्मेदार है उसके मुतालिक के दिन पूछा जाएगा तो हम सब जिम्मेदार हो अपने अपने जिम्मेदारी के मुदालिक कर सब पूछे जाओगे मलक सलमान से अल्ला उनकी जिम्मेदारी के मुदालिक पूछेगा बिल्डाना के नौजवानों से नहीं पूछेगा कि बताओ साथी अरब की जिम्मेदारी क्या थी सहीं के नहीं सहीं यासिर से यासिर की जिम्मेदारी पूशेगा अब्दल्ला भाई से अब्दला भाई की जिम्मेदारी पूशेगा अकिल भाई से अकिल भाई की जिम्मेदारी खालत भाई जिनके घर में भी नाशा उनकी जिम्मदारी आरह उनन से बूशए गाई और किया और आप अपनी जिम्मदारी को समझते हैं जिसे अभी बात नौज़वानों की हो रही है नौज़वान की क्या जिम्मदारी है बताईए इनको समझना ना मैंने शुरू Πर दीन को समझो एक इलम हासिल करो इल्म से तफ करना ठीक है अखला को सईंग करना ठीक है जो कियामत के दिन मेरे सामने सवालात आने वाले हैं एक नौजवान की क्या जिम्मदार ये बताइए मुझे नौजवान अल्ला ताला क्या क्या अदा कर रहे हैं मेरी और आपकी जो असल जिम्मदारी वई अबादत तोहीद शिर्क बढ़ना समझना उसूल इमान क्या है इल्म हासल करना बुनियादी मनहस सही क्या है कैसे आमल करना है कैसे दावत देनी है हां ये समाम चीज़े जो बैसिक्स हैं इसको समझे हां वसुर कि जिसों से तूटता है मसायल नमाज रोजा सकात कुर्बानी हज मसायल इसको समझें दावत देना है ठीक है इल्म के बगर दावत नहीं होती है कुछ है या कुछ भी नहीं है अला बसीरा है या नहीं है इसी तरीगे से और भी आयते मुझदें सिल्सले में फलव ला नफर मिन कुली फरकति मिनहुम ताइफा लियत तफगहु फि दीन एक वलियुंदिरु गौम इदा रजव इलेहिम दो लालहुम यहदरून पहले दीन को समझना फिर दावत देना तबलिग करना एक उसूल है दीन को पहले समझवा अमल करो दावत दो चार उसू करना पहले एक उस पर अमल करना दो फिर इस इल्म को दूसरों तक पहुंचाना दें पिर सिल्सले में जितनी परेशानी आए मुसीबत आए उस पर सबर करना दलील क्या सूरा है? इमाम शाव रहमतुला ले फर्माते हैं अगर अल्ला ताला सिर्फ एक सूरा नाजिल करता जो बात अल्ला को समझानी थी अपने बंदों को काफी हो जाती थी इतनी बड़ी सूरा SG आए अल्ला ने खाई है वलाल असर जमानी की खशं है पहले कसम इन्ना ताकित के लिया आता है उसके बाद लफी में लाम है बगर अलिव के वो भी ताकित के लिया आता है तीन शीदे हैं गसंबी है इन्ना भी है लाम भी है वाल असर कसम है जमाने की इन्ना नो डाउट बेशक अल इनसान तमाम इनसान दुनिया के लफी खुसर अलबता खसारे में है समझ में है खसारा या ना समझ में है लॉस में खसारे में घाड़े में नुखसार में तीन तीन ताकीद Allah نے فرمائی ए एन्ना दो ला दीसरी इल्ल्ल्दीना आमनू हम इस خसाले से बचाने की कोशिश कर रहे चार काम करने वाले सिवाए आमनू इमान बहाँ गर इल्म के नहीं होता इसलिए आमनू का इल्म हासिल करने वाले एक अमल करने वाले दो उस इल्म को पहलाने वाले तीम सबर करने वाले चार इसलिए लिए लामालबानी रहमतुलाले फर्माते थे हमारे उसूल है इल्म, अमल, दावत, सबर इल्म, अमल, दावत, सबर इल्म, अमल, दावत, सबर पहला काम, इल्म, इल्म नहीं है अमल गलत होगा नहीं होगा अमल में शिर्गा आएगा इल्म नहीं होने से अमल में बिद्धत आएगी इल्म नहीं होने से चलो भई, जब इल्म होगा तो अमल सही होगा इल्म होगा अमल भी सही होगा अब अपने हट तक मत रखो बताओ और भी गाहों में लोगों को जरूरत है दीन, इल्म बताओ, चलो भई आप बता रहे हो, इल्म भी हो गया, अमल भी हो गया, जावद भी हो रहे है, बताओ गये तो लोग बलेंगे, आईए शेख, आईए दर्स दीर जाएए, नई, वहाबर, बोड़ा, फलाँ, मारो उसको, खतम करो इनको, ये करो, वो करो, सबर करना पड़ेगा, बोला जाएगा, मारा जाएगा, सुनाया जाएगा, तकलीबे दी जाएगी, जल्म होगा, स्यात्या होंगी, वहाँ, बहुत कुछ हो सकता है, क्योंकि लोग फूलने मिशाएंगे, आईए तोहीद बता के जा ये काम होई नहीं सकता है, रस्बिर कमा सबर, अउलुल अज्म मिनर, रसुल अल्ला का हुकम है, तमाम पगंबर, जिनके वारिसीन उल्मा है, उन लोगों ने, जब इल्म को पहलाया, तो उनके रास्ते में रुकावटे आईए, जब दावत का काम किया, उनके रास्ते में या नहीं रहाई कर गडर लिड़ी सकते मुझे तालुक ही रही और जो चीज़ों में पूड़कुर आज का नौजवान का प्रॉबल्म मता हैं, सुब्हा शाम होती है, शाम से रात होती है, 24 किश घंटे उसमें से, 7-8 घंटे में के निकालो, खने पीने के निकालो, बागी का वक्त कहां गुजर रहा है सवाल है ये ये नोजवान क्या किरदार अदा कर रहे हैं कहां गुजर रहा है वाटसअप पर नियूस आप पर किसने क्या पोस्ट किया है कहां क्या हो रहा है अरे भाई जो जो जरूरी चीदे थी जिसका कल सवाल होगा हिसाद देना होगा अल्ला पूछונה होगा हम उसका जवाद देना पड़ेगा ह हमें उसकी तैयारी हो रही है टेम अल्ला ने दिया है जवादी है, सलाईयते हैं गुवत है, ताकत है अकल सलीम है, क्यों नई वक्त का ख्याल करते हैं وقت کو غریمت سمجھتے اللہ تبارک و تعالیٰ نے وقت کی قسم قرآن میں کھائیے اور وقت کے حصوں کی قسم کھائیے कہیں اللہ نے رات کی قسم کھائی ہے कہیں اللہ نے دن کی قسم کھائی ہے कہیں اللہ نے وَدْدُحَا وَاللَّيْلِ اِدَا سَجَا چاشت کا وقت وَالفجر فجر کی وقت اللہ نے قسم کھائی ہے کیوں؟ کیونکہ وقت کی اہمیت ہے جوانی ایک بہت اہم وقت ہے اس کو بیکار کی چیزوں میں مت ضائع کریں میرے بھائی وہ چیزیں جو لائیانی ہیں ترک کر دیں سمجھیں بات کو اللہ کے واسطے بوڑے ہو جائیں گے جہالت اپنی جگہ باقی رہی گا پھر بوڑے ہوں گے باتیں سمجھ میں نہیں آئیں گے نہیں لائے گی پھر کسی عالم کی صحبت میں کسی درس میں بیٹھیں گے پندرہ منٹ کے بعد نہیں لائے گی کمر میں درد ہوگا کرسی نہیں ہوگی بیٹھنے پاہے گا جوانی کو غنیمت سمجھو اللہ کے واسطے علماء کی صحبت لو علم عمل دعوت صبر ان اصولوں کو سمجھو اور بیکار کی لایانی چیزوں سے اپنے آپ کو بچاؤ بچاؤ جو چیزیں قبر میں مجھ سے آپ سے نہیں پوچھی جائیں گی یا کل قیامت کے دن میدان حشر مجھ سے آپ سے نہیں پوچھی جائیں گی ان چیزوں میں میں کیوں پڑھوں کیا میرا وقت اتنا فری ہے کہ میں ان چیزوں میں پڑھ جاؤ اور اپنے زندگی کو برباد کرلوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا وہ حدیث آپ نے نہیں سنی کیا نہیں جانتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو جس میں آپ نے فرمایا من حسن اسلام المرئی ترکہو مالا یعنی من حسن اسلام المرئی ترکہو مالا یعنی اچھا مسلمان کون ہے وہ ہے جو ان چیزوں کو چھوڑ دے جس سے اس کا تعلق نہیں ہے مجھے بتائیے یہ ملکوں کے جو حالات ہیں اس سے میرا اور آپ کا تعلق ہے بھئی مسلمان کہیں پریشان ہیں آپ دعا کیجئے یہ الگ مسئلہ ہے بھئی اصل فرائض ضروری چیزیں ہماری زندگیوں میں نہیں لایانی چیزوں میں نہ پڑھیں آج کل یہ فیس بک واتس اپ پہ بیکار آپ اٹھا کے دیکھئے بعد لوگ تو تنگا دیکھیں ہزار ہزار میسیجز صبح شام خلیئے انہیں یہ کرا انہیں یہ کری انہوں یہ بولے انہوں یہ بولے انہوں ایسا کرے گتے انہوں ایسا کرے گتے وہاں یہ ہوا گتے یہ کتے کتے میں جاری ہے بھوری جوان وہ دیکھ رہا ہے صبح اٹھتا ہے وہی دیکھتا ہے شام میں سوتے سوتے دیکھتا ہے آج کی نیوز کیا ہے رات کی خبر کیا ہے صبح کی خبر کیا ہے شام کی خبر کیا ہے کس نے گروپ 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 ان گروپ میں کیا ہو رہا ہے دین سمجھا جا رہا ہے خیر خیر لے جا رہی ہے मैं नेकल का हाथ बता हूँ फेस्बुक से अच्छा नहीं है कि हम जो है जमात के साथ नमास पड़ रहें एक दूसरे के फेसस नजर आएंगे और पता चलेगा या अब्दुल्ला है भई वो फेस्बुक पता पर तो फातिमा अब्दुल्ला बनी हुई है भई ये तो सही भी अब्दुल्ला है ओपूं ये अब्रमाने हुए भई इसी में जाय हो रहा है नो उसमिला बिदारे क्या जवाब देंगे किल कियामत जब आला पूशेगा कबर के तीन सवारात के जवाबत की तेहरी हो गई उसूल सलासा एक किताब है बड़े कभी तुफिक हुई उलमा है नए और अमपकारे रहम तुला लैं मका है ना मदिना है ना सहाबा ने सफर किया। आपि इलम के लिए नहीं जा सकते और अलमा को यह नीं बुला सकते भी जा मैं वर्हाइश्टा उसे छोटासा तालिब दिन को रखिए, दिन को समझने की कोशिश कीजिए, उनकी इजद कीजिए, उनका अदब कीजिए, उनका ख्याल कीजिए, इहतराम कीजिए, जो मुकाम उनको अल्ला ने दिया है, वो मुकाम हम दें, जो किताब असुना से थाबित है, इल्म हासिल कीजिए, शरीयत इलाहिया क को समझने की कोशिश की जजबात पर कंट्रोल रखिए जजबात के पीछे मत पढ़िए जो दिल बोले वो करना दीन नहीं है जो दीन में है वो दीन है चाहे दिल बोले या ना बोले जो दिल बोले वो करना दीन नहीं है वो तो खवारिश का तरीका था ना उस बिला मिजले लहाजा ये मेरी आपसी अदबाना मुदबाना गुजारिश है मुखलिसाना अल्लाह के लिए बेकार चीजों से अपने आपको दूर रखिए अपने जिंदगी को गनीमत समझें मेरे भाई अब वाल्लाही सुनिये है वपला मैं देख्या खाली मैं जददा में था लगाया किसी बाई न यहां की बीडियो भी बना सुखानला ल्लाह सुलाह मॉज़ों है बहुत काम वाले नोजवाने अब इनको इनसे काम सही लेना है आर बहुत काम क्यों मुझे मालू है एक एक बच्चा यह का अक्ति की वहां कि दिन के लिए बहुत कुछ कर सकता है आप चेक कीजिए उन्हें गईने क्या कारणा में अन्जाम दी बहुत सारे उसारे नोजारों के वाक्यात मौजूदे हैं अगर उसको देखे तो आपको बहुत सारी चीजे यखीन मिलेंगी किस तरीके से जवानी की उमर में बड़ी-बड़ी कामे घसो बदर के मौगए पर हदरत अली रदियोतरों ने छंडा इसलाम का उठाया था बिस साल की उनकी उमर थी उसामा रदियल्याहू तहला नहों एक लशकर की कमांडरी करते थे अथारा साल की उमर थी عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جب وفات ہوئی उनकी عمر 13 साल थी زہید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہم भी बच्चे थे क्या عمر थी زہید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہم बहुत बड़े आलिमे दीन है कातिब वही है और जब पیارے نبی صلی اللہ मदینہ तश्रीफ लाए उनकी عمر 11 साल थी यह सब क्या है 11 साल 18 साल 16 साल 21 साल जवान थे इन लोगों ने कैसी कैसी दीन की खिब्मत की लहाजा आज इस्लाम को नोज़मानों की जरूरत है मेरे भाई अगर किसी जवान से अल्ला ताला किसी जवान से अल्ला ताला इसलाम की खिब्मत ले ले यह उस जवान के लिए खियर की बात है शर्फ की बात है वरना आपको मालूम है अल्ला अपने दीन का काम किसी से भी ले सकता है है के नहीं है अल्ला अपने दीन का काम किसी से भी ले सकता है मुस्तश्रिकین से लाजने दिन का काम लिया है उन्होंने अलफाज-फ़दी, फ़्वस की तलाष कर निकले, क्या बलते हैंete हैं टिक्षिरी बनाई है मुस्तश्रिकीन, यहोदुनसारा हैं वो लोग अगर अल्ला जिस से चाहिए अगा अल्ला ताला मुझ سے अगर कोई काम खेर का ले रहा है दीन का तो मेरे लिए शर्फ की बात है या ला का फजल है मुझ पर अगर इस बच्चे से ला कोई दीन का काम इस बच्चे से ले रहा है इस भाई से हमारे ले रहा है उस भाई से ले रहा है वरना अल्ला अपना दीन का काम किसी से विले सकता है मेरे भाई हमेशा इस दीन को रिजाल की जरूरत है आपके पास सलाहियते हैं कुवत है, सोच अच्छी है, जजबा है बस इसका सही रुख होना चाहिए इल्म और उल्मा की सहबत जबात से जड़कर रहना जो ताइफा मनसूरा है, आहलुलहक है ताइफा मनसूरा है ला तजालु ताइफत मिन उम्मति दाहरीन अलालहक किताब उस सुन्त की रोश्टी में जो जबात हक का काम कर रही है खलतियां सब के अंदर पाई जाती हैं लेकिन हट कर नहीं रह सकते अगर घर का भाई घलत हो, घर चोड़के भागना ये कोई सही काम नहीं होता है बलकि उस भाई को नसीयत करते हुए घर में रहकर घर में रहकर उस भाई को नसीयत करना यहाथ उठाकर उस भाई के लिए दौाएं करना ये एक अच्छे इंसान का शेवा या उसकी सिफत होती है जो घर चोड़कर भाग जाए वो अच्छा भाई नहीं हो सकता है लादा इस चीज़ को समझने की कोशिश करें अपनी जवानियों को गनीमत समझें अपने आपको तैयार कीजिए आपकी जवानी बहुत मुपारक होगी आपके अमर बड़ी अच्छी गुजरेगी अल्ला आपसे राजी होगा अल्ला से दुआ कीजिए का अल्ला मुझसे तो काम ले ले अपने दीन का अल्ला से दुआएं कीजिए गड़ गड़ा कर दुआ कीजिए अल्ला मुझसे दीन समझा ल्ला अल्ला मुझसे दीन समझने की तुफिक अता फर्मा इल्म हासल करने का जजबा पने अंदर पैदा कीजिए वाल्ला है कल बताने हाट बच्चा होगा M.P. से किसी बच्चे ने सवाल किया मद्यप्रदेश चलो बॉर्डर है जहां भी है उसने सवाल किया कि प्रोग्राम है या कैंसल हो चुका है सुभानला बच्चों में जजबे हैं समझ में आ रहा है भाई ने बताया मुझे आने से पहले बहुत सारे लोग बुल्डाना के नहीं है जो आपको सुन रहे है बलके दूर दूर राज इलाकों से आए ये खैर है मेरे भाई ये बहुत अच्छी बात है मेरे भाई इस जजबे को बाकी रखिए उल्मा की सोहबत में रही है मुझे जैसे तालिब इल्मों को भी सुनिये बड़े बड़े उल्मा भी हिंदुस्तान में मौझूद है लम्दलिल्ह ये हमारा प्यारा मुल्क है इस पर बुरी नजर तुश्मना ने मुल्क की लगी हुई है हम इस मुल्क को बरबाद होने नहीं देंगे बलके मुल्क में अमन और शांती बाकी रखने की हर जतन हर कोशिश हम करने की हर जतन हर कोशिश करेंगे क्योंके अमन सबसे बड़ी नहमत है पीस सबसे बड़ी नहमत है और ये पीस अगर कोई ला सकते है अल्दीना आमनू وَلَمْ يَلْبِسُوا إِمَانَهُمْ بِذُلْمْ أُولَائِكَ لَهُمْ الْأَمْن وَهُمْ مُحْتَدُنِ اس آیت کو پڑھ لیجئے اس کی تفسیر کو دیکھ لیجئے ایمان لاکر اپنے ایمان کو ظلم سے بچانا جو لوگ ایمان لاکر اپنے ایمان کو ظلم سے بچائیں گے یہ دو کام آگر آئے انسان دنیا میں زمین پر کرتے ہیں چاہے وہ ہندوستان میں ہو یا کسی اور علاقے میں ہو ایمان لاکر ایک کام ظلم سے اپنے ایمان کو بچانا دوسرا کام دو کام بندے کریں گے دو وعد اللہ کے ہیں اُولَائِكَ لَهُمْ الْأَمْن امن و امان کی اللہ تعالی نے حفاظت کی ذمہ داری لی ہے وَهُمْ مُحْتَدُر ہدایت ہے آپ تابعی وہ لوگ ہو جائیں گے لہٰذا کام ہم کر سکتے ہیں میرے بھائی تخریب کاری کا کام نہیں اصلاح کا کام ہے بنانے کا کام ہے بگاننا بہت آسان ہے بنانا بہت مشکل ہے بنانے کے لیے پہلے اپنے آپ کو بنانا پڑے گا اصلاح دوسروں کی کرنے سے پہلے خود کی اپنی اصلاح کرنی ہوگی آپ کچھ کرنا چاہتے تو آپ دیکھئے کہ آپ کہاں کھڑے ہیں Where are you now یہ آپ دیکھئے میں کہاں ہوں میں اپنے نفس سے جہالت کو دور کرو جہالت بڑی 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 ہے جہاں جہاں جہالت ہوگی وہاں وہاں امت کو نقصان ہوگا دین سے جہالت دین کے اصول سے جہالت یا منحس سے جہالت صحیح عقیدے سے جہالت عملِ صالح کو سمجھنے سے جہالت جہالت ام الخبائط ہے ام سب سے بڑی پرابلم جہالت ہے اسی لیے صلفِ صالحین کا پڑا پیارا جملہ ہے اگر جاہل چپ رہیں گے اختلافات ختم ہو جائیں گے صلف نے کہا اگر جاہل چپ رہیں گے اختلافات ختم ہو جائیں گے لہذا جہالت کی مذہبت کتاب و سنت میں اقوالِ صلف میں ہمیں ملتی ہے اچھی چیز نہیں ہے ایک نوجوان سب سے پہلے اپنی ذات سے جہالت کو دور کرے علم سے منور اپنے آپ کو کرے علماء کی قدر کرے علماء کی صحبت پر رہے اور دین سے جو حق والی جماعت ہے اہل الحدیث کی ان سے جڑ کر دین کا کام کرتے رہے آگے بڑھے وہ اور جو چیزیں اس سے تعلق رکھنے والی ہیں ان چیزوں میں وہ پڑھے جس کا کل قیامت کے دن حساب دینا ہے عمال کی درستگی تقوی کی زندگی برائیوں سے دور ہونا واجبات کو فرائض کو انجام دینا ذمہ داری کو کمہ حق کو ادا کرنا یہ سب چیزوں کی طرف توجہ دیں وقت لگائے سوچیں سمجھیں آگے بڑھے اور ان تمام چیزوں کو ترک کر دیں جو لایانی ہیں بیکار ہیں جس سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے نہ کل قیامت کے دن اللہ پوچھے گا نہ اس کے مطالق کو اس سے سوال کیا جائے گا ان تمام چیزوں کو پھر ذہن میں رکھیں اللہ سے میری دعا ہے آخر میں اللہ تعالی ہمارے نوجوانوں کی حفاظت فرمائیں بہت تکلیف ہوتی ہے واللہ کہتا ہوں آپ سمجھئے پلیز بس اور کچھ نہیں بول سکتا میں وقت بھی ہو رہا ہے میرا سمجھئے آپ آپ کیا ایسا نہ ہو کہ آپ جو ہے مفتاح الشر بنیں بس یہ ذہن میں رکھی آخری بات سنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا ثابت ہے جہاں تک میں نے تحقیق کی ہے اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو علماء موجود ہیں بتا سکتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک دعا تھی اللہم جعلنا مفاتحا لن خیر مغالقا لن شر اے اللہ ہم کو خیر کھولنے والے خیر پھیلانے والے بنا شر کو بند کرنے والے بنا خیر پھیلانے والا آدمی کب بنے گا جب خیر معلوم ہوگا علم و علماء وغیرہ جتنی چیزیں ہیں ہم شر پھیلانے والے نہ بنے یہ غلط ہے ایک ہے خیر ایک ہے شر ہم خیر پھیلانے والے بنے مجھ سے خیر کا کام کیا ہو سکتا ہے کیا میں کروں اللہ کے دین کے لئے خیر کا کام یہ چیز اپنے اندر پیدا کی شر پھیلانے والے دشمن پڑے ہوئے ہیں ہم شر کی چابی نہ بنے خیر کی مفتا چابی بنے خیر کی چابی بنے شر کی چابی نہ بنے اللہ سے دعا بھی کرے اللہ خیر پر رکھ हक पर रख और खेर समझा हक समझा खेर पहलाने वाला बना आप देखिए आपकी बात से शर पहल रहा है मत बोलिया कोई खबर अपलोड करने से शर पहल सकता है मत कीजी अपलोड फारवड करने से मेल या मेसिज शर हो सकता है मत कीजी खेर हो सकता है कि ये एक आयत याद आ रही है उसका मफहूम बता कर मैं अप्री जगा लेता हूँ अल्लाह तबारको ताला पुरान में ये बात बियान फर्माता है आयत का एक मफहूम है हाँ आयत याद आगए गए एदा जाएहुम अमर मिनलामन अविल्खवफ अदावू भी वलुरदूह इलर्रसूली वैला उल्लाम्र मिनहुम लालिमहुल्दीन यस्तंबितुनहुमिनहुम इला आखिर आया अल्लाह तबारको ताला इस आयत करीमा में बयान वर्माता है लोगों के पास जब कोई अमन या खौफ की खबर आती है तो वो उसको फौरान नश्र कर देते हैं अगर इसके बजाए वो लोग इस खबर को चाहे वो अमन वाली हो या खौफ वाली हो इस खबर को अगर वो रसूलुलाश असुल्स लिसम की तरफ लोटा है या उलमा की तरफ लोटा है उलिल अमर तो वो लोग इसका सही इस्तिमबाद करेंगे तहकी करेंगे फिर बताएंगे तुम बहुत कम शैतान की तिबा करते हो आयत है ये पुरी आयत का मतलब क्या है खबर अगर हमारे पास आ जाए हम फोरान उसको बगेर तहकीक के पहला देते है इस आयत में अल्लह तबारको ताला ने हुकम दिया कि खबर आए सहाबा को हुकम आयत उतरती है तो वो आयत क्यावत तक के लिए होती है मालूम है न आपको हुकम आम होता है जिसा के गायदा है एक सबब के तहट कोई आयत उतरी तो इतबार उसका नहीं होगा बलके आम लफस का इतबार होगा ये गायदा है तो यायत उतरी सहाबा को ये हुकम दिया गया जब भी आपके पास कोई अमन की या खौफ की खबर आए तो पहलाना मत उसको जब तक के रसुल्छ से सLम के तरब लोटाने देना ताकि रसुल्छ बताएंगे वो खबर पहलाने वाली है या नहीं फहलाने वाली है उस खबर की हकी एक उसका मतलब क्या है वगरा वगरा ये नभी से सिब्छ के दोर में अमल हुआ सहाबा से नभी असल्म के दोर के बाद आप लिए सल्म के हयात त्यवा के बाद इस आयत पर अमल आज मैं और आज दुनिया के मुसल्मान कैसे करेंगे नभी इसल्म की सुन्नतों को जानने वाले लोग हैं जिनको ओलमा कहते हैं या वारिथें जो लोने वारिथ बनाए हैं तो पहलाना चाएए या नहीं पहलाना चाहिए ये बहुत नुक्ता है इसको समझी लग आपको समझने की तोफिग अदा फर्माए लग आपको जितनी बाते मैंने बताई हैं सबसे पहले मुझे उसके बाद आपको और तमाम मुसल्मान अन्हों जोजवानों को तो हम मुसल्मान प्र ने आलम को अमल करने की तुफिक अदा फर्मा आ ला हक दिखा, हक पर चलने वाला बना, हक वालों का साथ देने वाला बना दे ला शर्क क्या है हमें मालुम हो, उस से हम दूर रहें और शर्प पहलाने वालों का तावून नकरें Allah Teala हम सब को तक्विय की जिन्दगी नसीब फर्मा Allah एमान पर जिन्दगी हो عमल साले पर जिन्दगी हो عबादतों पर जिन्दगी हो عमल साले एमान पर हमारा खात्मा हो जाए आमें आखिर दावाना आप लुद्ल्हार रुद्ल्हार अलमीन Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh